dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। अपने आप को जनसेवक कहने कहलाने वाले विधायक और सांसद आखिर वेतनभोगी कर्मचारियों की तरह वेतन भत्ते बढ़वाने की जुगत में क्यों लगे रहते हैं। अलग अलग राज्यों से रह रहकर विधायकों के वेतन भत्ते बढ़वाने के प्रयासों की खबरें आती रहती हैं। कभी महंगाई का तर्क दिया जाता है तो कभी दूसरे राज्यों के मुकाबले कम वेतन भत्तों का। अब खबर मध्य प्रदेश से आ रही है। यहाँ के विधायक प्रोटोकॉल की आड़ में अपने वेतन भत्ते बढ़ाने के लिए लामबंद हो रहे हैं। तर्क दिया जा रहा है कि जब प्रोटोकॉल में उनका स्थान मुख्य सचिव से ऊपर है तो उन्हें वेतन भी उनसे ज़्यादा मिलना चाहिए। विधायकों का तर्क अपनी जगह है और मुख्य सचिव व विधायकों में अंतर अपनी जगह। समझने वाली बात यह है कि मुख्य सचिव सरकारी कर्मचारी हैं और विधायक जनता के सेवक। विधायक जन सेवा के लिए राजनीति में आते हैं, न कि वेतन भत्तों के लिए। विधायक और सांसद पहले भी चुनकर आ रहे थे, लेकिन वेतन भत्तों में बढ़ोतरी कराने की आज जैसी लालसा नहीं थी। आज विधायक और सांसद सरकारी अधिकारियों के वेतन से अपने वेतन की तुलना करने लगे हैं। विधायक सांसदों की परिवार के प्रति जिम्मेदारी होती है, उन्हें भी अपनी मांग उठाने का हक है, लेकिन संयमित तरीके से। इस माह की शुरुआत में दिल्ली सरकार ने विधायकों के वेतन में सड़सठ फीसदी की बढ़ोतरी की थी। तर्क था कि उन्हें बाकी राज्यों से कम वेतन मिलता है।
यह सवाल भी विचारणीय है कि आखिर विधायकों के वेतन भत्तों में समानता क्यों नहीं होनी चाहिए। एक राज्य के विधायक को डेढ़ लाख तो दूसरे राज्य के विधायक को ढाई लाख क्यों? केंद्र सरकार को सभी राज्यों को विश्वास में लेकर सांसदों, विधायकों के वेतन भत्तों के लिए समान नीति बनाने पर विचार करना चाहिए। जिस तरह केंद्र और राज्य सरकारों के कर्मचारियों के वेतन भत्तों और पेंशन में बढ़ोतरी का फार्मूला बना है, वैसा ही फार्मूला जनप्रतिनिधियों के लिए भी बनना चाहिए। इससे जनप्रतिनिधियों को अपने वेतन भत्ते बढ़वाने के लिए प्रयास नहीं करने पड़ेंगे, साथ ही विसंगति से भी बचा जा सकेगा। विधायक सांसदों को सरकारी कर्मचारियों से अपनी तुलना नहीं करनी चाहिए। विधायक सांसद पाँच साल पद पर रहने के बाद ही पेंशन के हकदार हो जाते हैं, जबकि सरकारी कर्मचारियों को यह सुविधा नहीं मिलती। इसके अलावा जनप्रतिनिधियों को आवास, बिजली, पानी, रियायती दर पर कैंटीन तथा यात्रा संबंधी ऐसी कई सुविधाएँ मिलती हैं, जिनके खर्च का बोझ तो आखिर जनता को ही उठाना पड़ता है। समाप्त।